नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे परीक्षाओं में पूछे गए हरियाणा राज्य से सम्बंधित प्रश्नों के बारे में और इस सीरीज़ की ये हमारी तेरहवीं वीडियो है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। आज हम शुरू करते हैं प्रश्न नंबर वन, पृथक राज्य के रूप में हरियाणा की प्रथम जनगणना कब हुई? पृथक राज्य के रूप में हरियाणा की प्रथम जनगणना कब हुई? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में, दूसरा ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में, तीसरा ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में और चौथा ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा में प्रथम जनगणना वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। अगला प्रश्न है, हरियाणा का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? हरियाणा का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन एक दशमलव सात पाँच प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन जीरो दशमलव छः सात प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन एक दशमलव तीन चार प्रतिशत और चौथा ऑप्शन दो दशमलव तीन दो प्रतिशत। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का एक दशमलव तीन चार प्रतिशत है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, हरियाणा प्रदेश का थानेसर नामक नगर किस प्रसिद्ध राजा की राजधानी थी? हरियाणा प्रदेश का थानेसर नामक नगर किस प्रसिद्ध राजा की राजधानी थी? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन अशोक, दूसरा ऑप्शन चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, तीसरा ऑप्शन पृथ्वीराज चौहान और चौथा ऑप्शन हर्षवर्धन। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है हरियाणा प्रदेश का थानेसर नामक नगर प्रसिद्ध राजा हर्षवर्धन की राजधानी थी। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, दिल्ली संग्रहालय हरियाणा के अनुसार धरती पर स्वर्ग की तिथि थी। दिल्ली संग्रहालय हरियाणा के अनुसार दिल्ली पर स्वर्ग की तिथि थी। ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन बारह सौ चौदह ईस्वी, दूसरा ऑप्शन पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी, तीसरा ऑप्शन तेरह सौ अट्ठाईस ईस्वी और चौथा ऑप्शन चौदह सौ इक्यानवे ईस्वी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा दिल्ली संग्रहालय हरियाणा के अनुसार धरती पर स्वर्ग की तिथि तेरह सौ अट्ठाईस ईस्वी थी। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पानीपत की जीत के बाद बाबर का किन स्थानों पर अधिकार हो गया?
पानीपत की जीत के बाद बाबर का किन स्थानों पर अधिकार हो गया? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है दिल्ली, दूसरा ऑप्शन है आगरा, तीसरा ऑप्शन है हरियाणा और चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, पानीपत की जीत के बाद बाबर का दिल्ली, आगरा, हरियाणा यहाँ सभी जगह पर अधिकार हो गया था। अगला प्रश्न है, अजीत सिंह किस रियासत का शासक था? अजीत सिंह किस रियासत का शासक था? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है कलायत, दूसरा ऑप्शन है पटियाला, तीसरा ऑप्शन है कैथल और चौथा ऑप्शन है लाडवा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है अजीत सिंह लाडवा रियासत का शासक था। ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, हरियाणा में शिवालिक श्रेणियों में निकटवर्ती क्षेत्रों में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? हरियाणा में शिवालिक श्रेणियों में निकटवर्ती क्षेत्रों में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? इस तरह के प्रश्न के बारे में हमने जो लास्ट वीडियो थी, वीडियो बारहवीं, उसमें डिस्कस किया था कि हरियाणा में कितनी प्रकार की जलवायु पाई जाती हैं। उसमें था कि हरियाणा में दो प्रकार की जलवायु पाई जाती हैं, एक आर्द्र उपोष्ण और दूसरा उपोष्ण स्टेपी। और आर्द्र उपोष्ण और उपोष्ण स्टेपी और आर्द्र उपोष्ण शिवालिक के निकटवर्ती क्षेत्र के बहत्तर किलोमीटर चौड़ी मैदानी पट्टी में आर्द्र उपोष्ण है और राज्य के अन्य क्षेत्रों में उपोष्ण स्टेपी प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो उसके बेस पे इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, आर्द्र उपोष्ण शिवालिक में निकटवर्ती क्षेत्रों में जलवायु है ये। अगला प्रश्न है, हरियाणा के किस भाग में सबसे कम वर्षा होती है? हरियाणा के किस भाग में सबसे कम वर्षा होती है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है दक्षिण पश्चिमी, दूसरा ऑप्शन है उत्तर पश्चिमी, तीसरा ऑप्शन है दक्षिण पूर्वी और चौथा ऑप्शन है उत्तर पूर्वी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा में दक्षिणी पश्चिमी भाग में सबसे कम वर्षा होती है। हरियाणा में दक्षिणी पश्चिमी भाग में सबसे कम वर्षा होती है। अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सिंचाई परियोजना के अंतर्गत किस झील का निर्माण हुआ था?
वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सिंचाई परियोजना के अंतर्गत किस झील का निर्माण हुआ था? ऑप्शन हमारे पास हैं। पहला ऑप्शन है खलीलपुर झील, दूसरा ऑप्शन है बड़खल झील, तीसरा ऑप्शन है दमदमा झील और चौथा ऑप्शन है सुल्तानपुर झील। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, भड़कल झील का निर्माण उन्नीस सौ सैंतालीस में सिंचाई परियोजना के अंतर्गत किया, किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस जिले में सुल्तानपुर पक्षी विहार अवस्थित है? निम्न में से किस जिले में सुल्तानपुर पक्षी विहार अवस्थित है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन फरीदाबाद, दूसरा ऑप्शन भिवानी, तीसरा ऑप्शन गुरुग्राम और चौथा ऑप्शन पंचकुला। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, सुल्तानपुर पक्षी विहार गुरुग्राम में स्थित है। अगला प्रश्न है, हरियाणा में किसके जन्म दिवस पर वर्ष 2000 में कृषक उपहार योजना शुरू की गई? हरियाणा में किसके जन्म दिवस पर वर्ष 2000 में कृषक उपहार योजना शुरू की गई? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन चौधरी चरण सिंह, दूसरा ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू, तीसरा ऑप्शन महात्मा गांधी और चौथा ऑप्शन इंदिरा गांधी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा में महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर 2000 में कृषक उपहार योजना शुरू की गई। अगला प्रश्न है, हरियाणा में सिंचाई विभाग का मुख्य मुख्यालय कहाँ है? हरियाणा में सिंचाई विभाग का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन हिसार में, दूसरा ऑप्शन पंचकुला में, तीसरा ऑप्शन भिवानी में, चौथा ऑप्शन करनाल में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा में सिंचाई विभाग का कार्य मुख्यालय पंचकुला में है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, वह कौन सा खनिज पदार्थ है जो भारत में सिर्फ हरियाणा के भिवानी जिले के कलियाणा गांव में पाया जाता है? वह कौन सा खनिज पदार्थ है जो भारत में सिर्फ हरियाणा के भिवानी जिले के कलियाणा गांव में पाया जाता है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है रेत, दूसरा ऑप्शन है क्वार्ट्ज, तीसरा ऑप्शन है स्लेट और चौथा ऑप्शन है हिलना पत्थर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, हिलना पत्थर भारत में सिर्फ हरियाणा के भिवानी जिले के कलियाना गांव में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, हिसार की राजीव गांधी तापीय परियोजना किसके द्वारा निर्मित है? हिसार की राजीव गांधी तापीय परियोजना किसके द्वारा निर्मित है? ऑप्शन है Reliance Urja limited, Jindal group, vision private limited, H P G C L. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा की राजीव गांधी तापीय परियोजना रिलायंस ऊर्जा लिम, लिमिटेड द्वारा निर्मित है। अगला प्रश्न है, चौधरी देवीलाल कब भारत के उप प्रधानमंत्री बने? चौधरी देवीलाल कब भारत के उप प्रधानमंत्री बने? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है वर्ष 1977 से 1978, दूसरा ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ पचासी, तीसरा ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे और चौथा ऑप्शन वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चौधरी देवीलाल वर्ष उन्नीस सौ नवासी से नब्बे तक भारत के उप प्रधानमंत्री बने। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट के साथ, सोशल साइट पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे। और ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन और एनकरेजमेंट मिलता है और जिससे हम अपने काम को और बेहतर तरीके से करने की कोशिश करते हैं। जल्द ही हाजिर होंगे नई वीडियो के साथ। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।